नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की साइप्रहप्ताडीन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, साइप्रहप्ताडीन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और साइप्रहप्ताडीन टैबलेट की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Cyproheptadine Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में Cyproheptadine Tablet को लेना recommended नहीं होता है और यह भी जानेंगे कि क्या वजन को बढ़ाने के लिए Cyproheptadine Tablet को लेना सही है या नहीं Cyproheptadine Tablet Anti-Histamin Drug Class की दवा है जिसका उपयोग भूग को बढ़ाने के लिए और allergy व नजला के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है allergy या नजला के लक्षण जैसे की नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आधी लक्षणों से राहत पाने के लिए Cyproheptadine Tablet का उपयोग किया जाता है जिन व्यक्तियों को भूग कम लगती है उन व्यक्तियों में भूग को बढ़ाने के लिए डॉक्तर Cyproheptadine Tablet को लेने की सला दे सकते हैं Cyproheptadine Tablet भूग को बढ़ा कर वजन को भी बढ़ाने में सहायक होती है अब हम डिसकस करेंगे की Cyproheptadine Tablet की वज़़ से क्या side effects हो सकते हैं Cyproheptadine Tablet की वज़़ से नीन अधिक आ सकती है और शरीर में सुस्ती हो सकती है Cyproheptadine Tablet की वज़़ से वजन बढ़ सकता है क्योंकि Cyproheptadine Tablet भूग को बढ़ाती है जिसकी वज़़़ से वजन बढ़ सकता है लेकिन कुछ व्यक्तियों में साइप्रोहप्टाडीन टैबलेट की वज़ से भूख कम भी हो सकती है। इसके अलावा साइप्रोहप्टाडीन टैबलेट की वज़ से गले, मुह और नाक में सुखापन, चिर्चिडापन, नींद ना आना, दस्त, कब्स, सिर्दर्द, चक्कर आना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आदी साइड एफेक्ट्स साइप्रोहप्टाडीन टैब को कैसे लेना recommended होता है, साइप्रोहप्टाडीन टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, भूब को बढ़ाने के लिए 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर साइप्रोहप्टाडीन 4 एमजी टैबलेट को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन साइप्रोहप्ताडीन टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको साइप्रोहप्ताडीन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की साइप्रोहप्ताडीन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में साइप्रोहप्ताडीन टै काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है, क्योंकि साइप्रोहप्ताडीन टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों में कुछ समय के लिए मानसिक सतरकता कम हो सकती है, और नीन अधिक आ सकती है, जो व्यक्ति दिन के समय ओफिस में जाते हैं ऐसे व्यक्तियों को डॉक्तर साइप्रोहप्ताडीन टैबलेट को केवल शाम के समय लेने की सला दे सकता है क्योंकि कुछ व्यक्तियों को साइप्रोहप्ताडीन टैबलेट को लेने के बाद नीन अधिक आ सकती है जिसकी वजह से उनका ओफिस का का अब हम जानेगे कि क्या वजन बढ़ाने के लिए साइप्रोहप्ताडीन टैबलेट को लेना सुरक्षित है या नहीं। स्टेरोइफ दाओं की वज़ह से सीरियस साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं। इसलिए किसी भी दवा को लेने से पहले आपको डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सला के बिना किसी भी दवा का सेवन नहीं करना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं साइप्रोहप्ताडीन टैबलेट को ले सकती है या नहीं। प्रेग्नेंट महिलाओं को डॉक्टर ज्यादा जरुरत पढ़ने पर ही साइप्रोहटाडीन टैबलेट को लेने की सला देते हैं. और जो महिलाएं स्तनपान करा रही है, उनके लिए साइप्रोहटाडीन टैबलेट का सेवन करना recommended नहीं है. इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तंपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर की सला के बिना साइप्रोहप्ताडीन टैबलेट का सेवत नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका साइप्रोहप्ताडीन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते है